दोस्तों, अगर आपके भी घर में एलपीजी गैस कनेक्शन है तो सभी एलपीजी गैस कनेक्शन धारकों को एक बार फिर से अपनी ई केवाईसी को कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आप लोग अपनी ई केवाईसी कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपको जितनी भी थोड़ी बहुत सब्सिडी मिल रही है वो सब्सिडी आपको मिलना बंद हो जाएगी और जो भी आपको गैस सिलेंडर मिलता है ये भी मिलना बंद हो जाएगा। तो इसलिए आप लोगों को अपने गैस कनेक्शन की ई केवाईसी को करना जरूरी हो चुका है। तो आपको सबसे पहले तो चेक कर लेना है कि आपकी ई केवाईसी कंप्लीट है या फिर नहीं है। अगर कंप्लीट नहीं है तो आपको ऑनलाइन ही अपने मोबाइल फोन से ही कंप्लीट कर लेनी है। तो is video में मैं आपको दोनों ही तरीके बताऊंगा। पहले तो ये बताऊंगा कि आप चेक कैसे कर सकते हैं कि आपके गैस कनेक्शन की केवाईसी कंप्लीट है या फिर नहीं। अगर आपके कनेक्शन की केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आप किस तरह से ऑनलाइन अपने मोबाइल से अपने कनेक्शन की ई केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और आपके घर में जिस भी कंपनी का गैस कनेक्शन है आपको उसी कंपनी के एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करना है। जैसे कि मान लेते हैं आपके घर में HP gas का कनेक्शन है तो आपको टाइप करना है HP gas और सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। अब अगर मान लेते हैं आपके घर में इंडेन गैस कनेक्शन है तो आपको टाइप करना है इंडेन ऑयल वन और सर्च करेंगे तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। इसके बाद में आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद में ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा जिसे कि आपको अलाउ कर देना है और इसके बाद में यहाँ पर क्लोज करेंगे। इस एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखेगा। अब ऊपर के साइड में आपको थ्री डॉट पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा लॉगिन साइन अप, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, अगर आप न्यू यूजर हैं तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा don't have an account register, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है, जिस भी मोबाइल नंबर के माध्यम से आप इसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। ज़रूरी नहीं है जो मोबाइल नंबर आपके गैस कनेक्शन में लिंक है वही हो, आप कोई भी मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है। फर्स्ट नेम यहाँ पर एंटर करेंगे और लास्ट नेम एंटर करेंगे। I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करके रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी फिल करने के बाद में यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन का एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। दोबारा से आपको उसी पासवर्ड को यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद में यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वह यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद में अब यहाँ पर आपको उसी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी को फिल करना है। जो भी आपने पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को यहाँ पर फिल करेंगे और लॉगिन now वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में आप लोग सक्सेसफुली इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपका नाम देखने को मिल जाएगा। अब हमें यहाँ पर अपने एलपीजी गैस कनेक्शन की ई केवाईसी को कंप्लीट करना है और उसका स्टेटस चेक करना है। तो इसके लिए आपको ऊपर के साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा थ्री डॉट, आपको इसी पर एक बार क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा माई प्रोफाइल। तो आपको यहाँ पर माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी कंप्लीट प्रोफाइल देखने को मिल जाएगी और नीचे की साइड में आएंगे तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे आपकी एलपीजी आईडी देखने को मिल जाएगी और इसी के साथ में यहाँ पर सब्सिडी के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं, यस लिखा हुआ है, यानी कि हम सब्सिडी के लिए एलिजिबल हैं। और यहीं पर आप लोगों को आपकी केवाईसी का जो स्टेटस है वो भी देखने को मिल जाएगा। केवाईसी स्टेटस के जस्ट सामने ही अगर ग्रीन कलर का टिक लग के आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी जो केवाईसी है वह कंप्लीट है। और अगर ग्रीन कलर का टिक लग के नहीं आता है, ऑरेंज कलर का टिक आता है तो आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं है। और ऑनलाइन ही केवाईसी अगर आप लोग इसकी कंप्लीट करना चाहते हैं तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा री ई केवाईसी। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आएंगी, जिससे कि आपको इस पर टिक लगा देना है। और इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फेस स्कैन, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको फेस स्कैन नाम से एक एप्लीकेशन आता है, आधार फेस आरडी। आपको इस वाले एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे प्ले स्टोर पर और यहाँ पर आपको ये वाला एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। आपको इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। तो एप्लीकेशन हमारा यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पर आपको कोई भी ओपन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अब आपको क्या करना है, दोबारा से इसी वाले पेज पर आ जाना है और अब आपको यहाँ पर फेस स्कैन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपसे कुछ परमिशंस मांगी जाएगी, जैसे कि आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। और अलाउ करने के बाद कुछ देर तक वेट करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको एक एडवाइस दी जाएगी कि आपको किस तरह से अपनी केवाईसी को कंप्लीट करना है, आपको फेस कैसे रखना है, लाइटिंग की प्रॉपर व्यवस्था होनी चाहिए, आपको कोई भी चश्मा वगैरह नहीं लगाना है और आंखों को आपको बिल्कुल खुला रखना है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स पर आपको टिक लगाना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपका जो फ्रंट कैमरा है वह चालू हो जाएगा। आप चाहें तो बैक कैमरा से भी केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो भी रेड कलर का गोला दिखाई दे रहा है इसी में आपको अपने फेस को अच्छे से रखना है और बैकग्राउंड आपका व्हाइट होना चाहिए तो जल्दी से कैप्चर हो जाएगा। जैसे ही ये सर्कल ग्रीन कलर का होता है इसके बाद में आपको यहाँ पर कैप्चर कर लेना है और इसके बाद में आपको प्रोसीड करना है। जैसे ही प्रोसीड करेंगे तो आपकी जो केवाईसी है वह यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। जैसे कि हमारी यहाँ पर पहले से ही केवाईसी कंप्लीट है, इसलिए हमने यहाँ पर अपनी केवाईसी को कंप्लीट नहीं किया है। तो आपको सबसे पहले तो अपने स्टेटस को चेक कर लेना है कि आपकी केवाईसी कंप्लीट है या फिर नहीं। और अगर यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आपको यहीं से अपनी केवाईसी को फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से कंप्लीट कर लेनी है और इसके बाद में आपको जो भी सब्सिडी वगैरह मिलती है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही अपने गैस कनेक्शन में ऑनलाइन ई केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी अगर आपके घर में एचपी का कनेक्शन है या फिर भारत गैस का कनेक्शन है तो इससे रिलेटेड मैं वीडियो बना चुका हूँ। दोनों ही वीडियो का लिंक is video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।